नमस्कार साथियों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel historical of Rajasthan X Y Z के अंतर्गत स्वागत है। आज की वीडियो होने वाली दोस्तों अपनी rajasthan gk से संबंधित है, जिसके अंतर्गत जितने भी दोस्तों प्रीवियस ईयर के अंतर्गत जो क्वेश्चन पूछे गए हुए उन क्वेश्चनों के बारे में इस श्रृंखला में अपन चर्चा कर रहे हैं, ठीक है। तो आज की वीडियो जो टॉपिक होने वाला अपना बावड़ियाँ है दोस्तों, और बावड़ियों के अलावा दोस्तों हवेली है, छतरियाँ हैं, ठीक है। ये तीन टॉपिक है, इनसे संबंधित अपन लगभग 40 क्वेश्चनों के बारे में चर्चा करेंगे, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, ठीक है। और एपिसोड नंबर चल रहा है अपना 95। तो देखते हैं कि दोस्तों आज का सबसे पहला क्वेश्चन कौन सा होने वाला है। तो दोस्तों आज का सबसे पहला क्वेश्चन है, चांद बावड़ी कहाँ पर स्थित है? तो चांद बावड़ी की बात करें दोस्तों, ये कहाँ पे हो जाएगी? आमेर, आभानेरी या सीकर या भानगढ़। तो दोस्तों यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या होने वाला, चांद बावड़ी हो जाएगी आभानेरी के अंतर्गत, ठीक है। आभानेरी के अंतर्गत है चांद बावड़ी, जिसका निर्माण किसने करवाया? तो निर्माण की बात करें तो गुर्जर प्रतिहार शासक का क्या नाम था? चांद द्वारा, ठीक है। चांद द्वारा 8वीं शताब्दी में दोस्तों इसका निर्माण करवाया, ठीक है। आगे देखिए इसके बारे में, चांद बावड़ी राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो ये अपने कहाँ पे हो जाएगी? आभानेरी दौसा के अंतर्गत दोस्तों चांद बावड़ी होने वाली है, ठीक है। जो कि निर्माण किसने करवाया? चांद नामक राजा ने करवाया, ठीक है। जो कि महामारू शैली के अंतर्गत, ये भी पूछ लिया जाता है कि चांद बावड़ी दोस्तों कौन सी शैली के अंतर्गत है, तो ये महामारू शैली के अंतर्गत बनाई गई, ठीक है। महामारू शैली के अंतर्गत बनाई गई, ठीक है, जो कि गुर्जर प्रतिहार शासकों की शैली थी। अगला क्वेश्चन है, आभानेरी बावड़ी की अवस्थिति निम्न में से किस जिले में है? तो दोस्तों ये कहाँ पे हो जाएगी? ये दौसा के अंतर्गत है, ठीक है। जो कि दोस्तों मतलब कि लगभग कितनी गहरी है, तो गहरी की बात करें तो लगभग 100 फीट गहरी है, 100 फीट गहरी है, जिसके अंतर्गत लगभग 3500 सीढ़ियाँ हैं, ठीक है, 3500 सीढ़ियाँ हैं दोस्तों। और इसके अलावा दोस्तों मतलब कि इसके अंदर इसको और किस नाम से जानते हैं, तो आभानेरी बावड़ी को और जानते हैं दोस्तों अंधेरे उजाले की बावड़ी के नाम से, ठीक है। अंधेरे उजाले के नाम से किसे जानते हैं? तो आभानेरी की जो बावड़ी इसको अंधेरे उजाले के नाम से जानते हैं, जो कि 13 मंजिला बावड़ी है और 100 फीट गहरी है, जिसमें 3500 सीढ़ियाँ हैं, जो कि अनुमानित है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, बूंदी में स्थित रानी जी की बावड़ी का निर्माण किसने करवाया? तो बूंदी में जो रानी जी की बावड़ी है दोस्तों इसका निर्माण किसने करवाया? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो रानी नाथावती ने दोस्तों इसका निर्माण करवाया, ठीक है। रानी नाथावती के द्वारा 1699 के अंतर्गत दोस्तों इसका निर्माण करवाया, ठीक है। 1699 के अंतर्गत रानी जी की बावड़ी का निर्माण किसके द्वारा करवाया? रानी नाथावती के द्वारा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, आभानेरी के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही है? तो यहाँ पे दोस्तों आभानेरी के जो बावड़ी है इसके संदर्भ में कौन कौन से विकल्प सही है, ठीक है। तो यहाँ पे इन विकल्पों को एक बार देखते हैं। तो यहाँ निर्मित जो हर्षत माता का मंदिर है प्रतिहार सामंत चौहानों ने मतलब कि बनवाया था। तो ये दोस्तों पहला ऑप्शन अपना क्या सही है? तो पहला ऑप्शन अपना सही हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ की जो चांद बावड़ी है दोस्तों एक विश्व प्रसिद्ध बावड़ी है, ठीक है। और यहाँ पीपलाद माता का मंदिर है दोस्तों। तो यहाँ पे दोस्तों पीपलाद माता का मंदिर आभानेरी के अंतर्गत नहीं है, ठीक है।
तो ये दोस्तों मतलब कि ये तीसरा ऑप्शन अपना गलत है, केवल पहला और दूसरा ऑप्शन अपना सही हो जाएगा, यानी कि कौन सा ऑप्शन अपना सही होने वाला, बी ऑप्शन अपना सही हो जाएगा, जिसके अंतर्गत पहला और दूसरा दे रखा है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, रानी जी की बावड़ी का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया और मतलब कि किसके काल में करवाया? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, रानी जी की बावड़ी का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया? तो रानी नाथावती के द्वारा इसका निर्माण करवाया, ठीक है। और किसके काल में करवाया? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा, नहीं कौन से सन में करवाया? तो यहाँ पे अपना सोलह सौ निन्यानवे में दोस्तों इसका निर्माण करवाया। तो यहाँ पे मतलब कि ऐसा कोई ऑप्शन है ही नहीं है, ठीक है। तो रानी नाथावती ने तो इसका निर्माण करवाया और मतलब कि कर, कब करवाया? तो सोलह सौ निन्यानवे में करवाया, ठीक है। तो ये क्वेश्चन मतलब कि डिलीट माना गया है, ठीक है, आरपीएससी के द्वारा। अगला क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के किस जिले में रानी जी की बावड़ी स्थित है? तो राजस्थान के किस जिले में रानी जी की बावड़ी स्थित है? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा, बूंदी के अंतर्गत रानी जी की बावड़ी स्थित है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, दूध बावड़ी किस जिले में स्थित है? तो दूध बावड़ी की बात करें तो दूध बावड़ी अपने माउंट आबू सिरोही के अंतर्गत होने वाली है, ठीक है। अगर दूध तलाई की बात करें तो दूध तलाई अपने कहाँ पे हो जाएगी, उदयपुर के अंतर्गत है, ठीक है। दूध तलाई उदयपुर में है जो कि पिछोला झील के पास में है। बाकी दूध बावड़ी की बात करें तो ये कहाँ पे हो जाएगी, सिरोही माउंट आबू में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, प्रसिद्ध बटाड़ू का कुआं राजस्थान में निम्न में से किस जिले में स्थित है? तो यहाँ पे दोस्तों जो बटाड़ू का कुआं है ये राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, बटाड़ू का कुआं अपने बाड़मेर के अंतर्गत होने वाला है, ठीक है। बटाड़ू का कुआं कहाँ पे दोस्तों, बाड़मेर के अंतर्गत है, जिसको और किस नाम से जानते हैं? तो रेगिस्तान का जल महल भी इसी को कहते हैं, ठीक है। बटाड़ू का कुआं जिसको अपन राजस्थान का जल महल भी कहते हैं। और संगमरमर की एक विशाल गरुड़ प्रतिमा भी यहाँ पे स्थापित की गई है दोस्तों, ठीक है। संगमरमर की जो विशाल गरुड़ प्रतिमा कहाँ पे स्थापित की गई? तो ये दोस्तों बटाड़ू कुआं बाड़मेर के अंतर्गत स्थापित की गई है, जो कि मतलब कि कहाँ पर है, ये सिणधरी बाड़मेर के अंतर्गत है, ठीक है। जिसका निर्माण किसने करवाया, गुलाब सिंह ने, ठीक है। गुलाब सिंह ने इसका बटाड़ू का कुआं का निर्माण करवाया। कब करवाया? तो उन्नीस सौ सैंतालीस के अंतर्गत जो अकाल का समय था उस समय मतलब कि इसका निर्माण करवाया गया। अगला क्वेश्चन देखिए, रेगिस्तान का जल महल किसे कहते हैं? तो वही क्वेश्चन है दोस्तों, लेकिन पूछने का तरीका चेंज कर दिया। तो बटाड़ू का कुआं जिसको अपन राजस्थान का जल महल के नाम से जानते हैं या फिर रेगिस्तान का जल महल के नाम से जानते हैं, तो वो कहाँ पे हो जाएगा, बाड़मेर के अंतर्गत, जिसको बटाड़ू का कुआं या फिर रेगिस्तान का जल महल कहते हैं दोस्तों, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सी बावड़ी और स्थान सुमेलित नहीं है दोस्तों? तो यहाँ पे बावड़ी और स्थान दे रखे हैं, तो इनमें से दोस्तों कौन सा ऑप्शन है जो कि एक सुमेलित है दोस्तों, ठीक है। सुमेलित की बात की गई है, ठीक है। तो सुमेलित अपना चांद बावड़ी आभानेरी के अंतर्गत है, तो पहला ही ऑप्शन अपना सही हो जाएगा, ठीक है। बाकी त्रिमुखी बावड़ी की बात करें तो दोस्तों ये चूरू के अंतर्गत नहीं है, ये कहाँ पे हो जाएगी, देवारी उदयपुर के अंतर्गत, ठीक है। नौ लखा बावड़ी की बात करें तो नौ लखा बावड़ी दोस्तों जयपुर के अंतर्गत नहीं है, कहाँ पे है ये अपना डूंगरपुर के अंतर्गत है, ठीक है। और जालीबाव की बावड़ी की बात करें तो दोस्तों ये कहाँ पे हो जाएगी, तो ये दोस्तों कुंभलगढ़ के अंतर्गत होने वाली है, ठीक है। जालीबाव की बावड़ी कहाँ है, कुंभलगढ़ के अंतर्गत, ठीक है, जो कि राम है अपना राजसमंद के अंतर्गत, ठीक है। तो अपना पहला ऑप्शन यहाँ पे अपना सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, नौ मंजिला बावड़ी कहाँ पर स्थित है? तो यहाँ पे दोस्तों नौ मंजिला की बात की गई है, तो नौ मंजिला जो बावड़ी है कहाँ पे हो जाएगी, तो ये अपने नीमराना अलवर के अंतर्गत, ठीक है, जिसको टोडरमल ने इसका निर्माण करवाया, ठीक है। टोडरमल ने नीमराना की बावड़ी का निर्माण करवाया, जो कि नौ मंजिला दोस्तों बावड़ी है, ठीक है। और बाकी ये जो आभानेरी बावड़ी है कितना मंजिला है, तो ये तेरह मंजिला बावड़ी होने वाली है, जो कि सौ फीट के लगभग घेरी है, ठीक है। बाकी नीमराना की बात करें दोस्तों, ये मतलब कि नौ मंजिला बावड़ी है, ठीक है, जिसका निर्माण टोडरमल ने करवाया। बाकी आभानेरी का निर्माण किसने करवाया, चांद राजा ने आठवीं शताब्दी में करवाया, ठीक है। और बूंदी की बात करें तो रानी नाथावती ने इसका निर्माण करवाया। बूंदी में जो वो अपना रानी जी की बावड़ी, इसका निर्माण रानी नाथावती ने करवाया। कब करवाया, सोलह सौ निन्यानवे के अंतर्गत, ठीक है। और भांडारेज जो कि दीप सिंह के द्वारा इसका निर्माण करवाया, जो कि दौसा के अंतर्गत है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, कथन फर्स्ट और सेकंड को पढ़ना है दोस्तों। वर्षा जल संग्रहण, वर्षा को जल संग्रहण करने की एक प्रभावशाली विधि है। तो यहाँ पे मतलब कि वर्षा जल है उसको संग्रहण करने की एक प्रभावशाली विधि है। तो वो दोस्तों मतलब कि जो वर्षा के जल को संग्रहण किया जाता है तो एक ये प्रभावशाली विधि होती है। तो पहला ऑप्शन अपना सही हो जाएगा, ठीक है। और पश्चिमी राजस्थान में परंपरागत जल संरक्षण की विधियाँ अभी भी प्रभावशाली है। तो दोस्तों अपना दूसरा भी ऑप्शन सही है, लेकिन जो दूसरा ऑप्शन है दोस्तों ये पहले का सही ढंग से मतलब कि एक्सप्लेनेशन नहीं करता, यानी कि वर्णन नहीं करता है। तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे दोस्तों बी ऑप्शन अपना सही होने वाला है, ठीक है, क्योंकि ए और आर दोनों सही है, लेकिन जो आर है ये मतलब कि ए का सही एक्सप्लेनेशन या स्पष्टीकरण नहीं करता। कारण क्या है, अगर यहाँ पे मतलब कि पश्चिमी राजस्थान के अंतर्गत ये टाँके कोई वगैरह या खड़ीन का नाम लेकर फिर बोलता है कि भाई ये मतलब कि पश्चिमी राजस्थान के अंतर्गत ये जल संरक्षण की विधियाँ हैं, तो ये क्वेश्चन अपना मतलब कि स्पष्टीकरण सही करता है, ठीक है। तो ये सही करता होगा लेकिन यहाँ पर नहीं करता है, ठीक है। तो इस कारण से ये ऑप्शन बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा राजस्थान परंपरागत जल संरक्षण की विधि में नहीं आता है? तो यहाँ पे दोस्तों कुछ ऑप्शन दे रखे हैं जिनके अकॉर्डिंग अपन को जवाब देना है। इनमें से कौन सा ऑप्शन ऐसा है जो कि परंपरागत जल संरक्षण विधि के अंतर्गत नहीं आता है, ठीक है। तो दोस्तों खड़ीन की बात करें तो ये पालीवाल ब्राह्मणों के द्वारा जैसलमेर के अंतर्गत खेती की जाती है और जो कि ये अपने परंपरागत जल संरक्षण से संबंधित है, ठीक है। बाकी टोबा से, टोबा भी मतलब कि परंपरागत से संबंधित है, टाँका भी है, लेकिन नाली दोस्तों मतलब कि ये जल संरक्षण की परंपरागत विधि नहीं है, ठीक है। अगर यहाँ पे दोस्तों नाली की जगह पर नाडी होता ना तो फिर तो अपना राइट आंसर हो जाएगा, मतलब कि ये भी एक परंपरागत के श्रेणी में आ जाता है। लेकिन नाली की बात की गई है, जो कि नाली वर्तमान के अंतर्गत मतलब कि जो वेस्टेज पानी होता है उसको निकालने के लिए बनाई जाती है, ठीक है। तो परंपरागत रूप से ये अपना डी ऑप्शन सही होने वाला है, जो कि इसमें शामिल नहीं हुआ है।
अगला क्वेश्चन है, डूंगरपुर के निकट नौ लखा बावड़ी किसने बनवाई? तो दोस्तों जो डूंगरपुर के निकट एक बावड़ी है नौ लखा, नौ लखा बावड़ी का निर्माण किसने करवाया? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? प्रेमल देवी ने, ठीक है। प्रेमल देवी ने दोस्तों इसका निर्माण करवाया। और इसके जो मतलब कि हाँ, शिल्पी कौन थे? तो शिल्पी की बात करें दोस्तों कौन हो जाएगी? लीलाधर, ठीक है। लीलाधर दोस्तों इसके शिल्पी थे दोस्तों, ठीक है। क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि ये जो नौ लखा बावड़ी है डूंगरपुर के, इसके शिल्पी कौन थे? तो लीलाधर इसके शिल्पी थे, जो कि प्रेमल देवी के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, गलत युग्म को चुनिए। तो यहाँ पे दोस्तों कुछ क्वेश्चन दे रखे हैं, मतलब ऑप्शन दे रखे हैं इनको, इनमें से गलत युग्म कौन सा है? तो गलत युग्म की बात करें दोस्तों, अपना गलत युग्म कौन सा हो जाएगा? रानी की बावड़ी कहाँ पे? बूंदी के अंतर्गत है, ठीक है। पहला ऑप्शन अपना सही है। हर्षदनाथ की बावड़ी दोस्तों कहाँ पे? शिखर के अंतर्गत, जिसको अपन आभानेरी की बावड़ी भी कहते हैं दोस्तों। ये मतलब कि आभानेरी बावड़ी है, उसी के सामने हर्षद माता की बावड़ी है, ठीक है। बाकी चांद बावड़ी कहाँ पे है? तो चांद बावड़ी दोस्तों मतलब कि दौसा अजमेर के अंतर्गत होने वाली है, ठीक है, दौसा के अंतर्गत होने वाली है। यहाँ पे दोस्तों थोड़ा सा करेक्शन करना, क्योंकि यहाँ पे शायद मिस प्रिंट हो गई किताब वालों से, तो यहाँ पे दौसा हो गया, ठीक है। दौसा यहाँ पे अपना राइट आंसर होने वाला, चांद बावड़ी दौसा के अंतर्गत सही है, ठीक है। तो तीसरा भी अपना सही हो जाएगा। बाकी मंदाकिनी जो मंदिर है, मंदाकिनी जो बावड़ी है दोस्तों, ये अजमेर के अंतर्गत नहीं है, ठीक है। दोस्तों मंदाकिनी का मंदिर कहाँ पे है? तो मंदाकिनी का मंदिर अपना कहाँ पे हो जाएगा दोस्तों? अचलगढ़ सिरोही के अंतर्गत, ठीक है। मंदाकिनी मंदिर कहाँ पे? अचलगढ़ सिरोही के अंतर्गत है, ठीक है। तो यहाँ पे अपना डी ऑप्शन गलत होने वाला है, ठीक है। वैसे दो दो ऑप्शन गलत होते हैं, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा करेक्शन कर लेना, क्योंकि चांद बावड़ी कहाँ पे? दौसा के अंतर्गत, यहाँ पे अपना डी ऑप्शन गलत हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, हाड़ी रानी की बावड़ी स्थित है। तो हाड़ी रानी की दोस्तों बावड़ी कहाँ पे स्थित हो जाएगी? तो हाड़ी रानी की बावड़ी है दोस्तों, हाड़ी रानी की बावड़ी हो जाएगी टोडा रायसिंह टोंक के अंतर्गत, ठीक है। टोडा रायसिंह टोंक के अंतर्गत दोस्तों हाड़ी रानी की बावड़ी स्थित है। अगला क्वेश्चन देखिए, राजस्थान का कौन सा शहर बावड़ियों का शहर भी कहा जाता है? तो यहाँ पे दोस्तों ऐसा कौन सा शहर है जो कि बावड़ियों के शहर के नाम से जाना जाता है? तो यहाँ पे दोस्तों बूंदी शहर है, जिसको अपन सिटी ऑफ वेल्स के नाम से भी जानते हैं, बावड़ियों का शहर भी कहा जाता है। और यहाँ पे जो बावड़ी है ना, अपनी रानी रानी जी की बावड़ी, जिसको अपन बावड़ियों का सिर मोर भी कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बूंदी है जो कि बावड़ियों का शहर या सिटी ऑफ वेल्स के नाम से जाना जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, पटवों की हवेली का निर्माण किसने करवाया? तो पटवों की हवेली का निर्माण किसने करवाया? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो पटवों की हवेली का निर्माण की बात करें दोस्तों, इसका निर्माण करवाया गुमान चंद ने, ठीक। गुमान चंद ने दोस्तों पटवों की हवेली का निर्माण करवाया। कब करवाया? तो ये अपने 1805 में दोस्तों इसका निर्माण करवाया, ठीक है, जो कि एक पाँच मंजिला इमारत है जिसको बना बनाने में लगभग पचास वर्ष लगे थे, जो कि सिंध, भारत और मुगल यहूदी शैली के अंतर्गत ये स्थापित की गई, ठीक है। इनमें मतलब कि सारी की सारी जो शैलियाँ हैं इसके अंतर्गत शामिल की गई, ठीक है। कौन कौन सी है? एक तो सिंध शैली, भारत शैली, मुगल शैली और यहूदी शैली, इन चारों शैली का मतलब कि इसमें पटवों की हवेली में मिश्रण है, ठीक है, जो कि जैसलमेर में है दोस्तों। इसका निर्माण किसने करवाया? गुमान चंद ने, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, पटवों की हवेली कहाँ स्थित है? तो इसके बारे में मैं बता चुका हूँ दोस्तों, ये कहाँ पे है? जैसलमेर के अंतर्गत है, जिसका निर्माण किसने करवाया? गुमान चंद ने, ठीक है। इसका निर्माण कब करवाया? तो 1805 में करवाया, जो कि अपने पुत्रों, पाँच पुत्रों के लिए इसका निर्माण करवाया, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, सालम सिंह की हवेली कहाँ पे है? तो सालम सिंह की हवेली की बात करें दोस्तों, ये कहाँ पे हो जाएगी? तो ये दोस्तों जैसलमेर के अंतर्गत होने वाली है, ठीक है। सालम सिंह की हवेली कहाँ पे है? ये अपने जैसलमेर के अंतर्गत है, जो कि नौ मंजिला है दोस्तों, ठीक है। लेकिन वर्तमान में इसकी दो ऊपर वाली जो मंजिलें हैं उनको हटा दिया गया है दोस्तों, ठीक है। तो ये दोस्तों सबसे ऊंची जो मैं ये अपनी जो हवेली है दोस्तों कौन सी हो जाएगी? सालम सिंह की हवेली होने वाली है, ठीक है। लेकिन वर्तमान में इसकी दो जो मंजिलें हैं उनको हटा दी गई है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, नथमल और सलीम सिंह की हवेली स्थित है। तो नथमल और सलीम सिंह की जो हवेली है दोस्तों ये कहाँ पे हो जाएगी? तो ये भी अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ये बीकानेर के अंतर्गत, सॉरी जैसलमेर के अंतर्गत होने वाली है, ठीक है। जैसलमेर के अंतर्गत सलीम सिंह और नथमल की हवेली होने वाली है, ठीक है। और अगला क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में पर्यटकों का एक प्रमुख आकर्षण पोदार की हवेली कहाँ पे स्थित है? तो दोस्तों यहाँ पे पोदार की हवेली की बात करें तो पोदार की हवेली कहाँ पे हो जाएगी? ये अपने होने वाली है डी ऑप्शन, यानी कि नवलगढ़ के अंतर्गत होने वाली है, ठीक है। नवलगढ़ को दोस्तों अपन शेखावटी का दोस्तों स्वर्ण नगरी के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। जो नवलगढ़ दोस्तों शेखावटी के अंतर्गत आता है, झुंझुनू के अंतर्गत, ठीक है, जिसको अपन अपन किस नाम से जानते हैं? तो स्वर्ण नगरी के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। यहाँ पे कौन कौन सी हवेलियाँ हैं? तो यहाँ पे दोस्तों पोदार की हवेली है। पोदार के अलावा दोस्तों और कौन कौन सी हवेली है? तो भगतों की हवेली भी यहाँ पे, और मतलब कि भगोरिया हवेली, जलान हवेली और रूपन निवास और गोविंद शेखरिया शेखसरिया, ठीक है, ये कुछ यहाँ पे हवेलियाँ हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, डूंडलोद किसके लिए प्रसिद्ध है? तो डूंडलोद यहाँ पे किसके लिए प्रसिद्ध है? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? हवेलियों एवं परंपरागत जो सुंदर इमारतें होती है दोस्तों इसके लिए प्रसिद्ध कौन सा स्थान है? डूंडलोद होने वाला है, ठीक है। डूंडलोद के अंतर्गत दोस्तों गदू का मेला भी लगता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, बछावतु, रामपुरिया और गुलेछा सेठिया की हवेलियाँ राजस्थान में कहाँ स्थित है? तो यहाँ पे दोस्तों बछावतु और रामपुरिया और गुलेछा सेठियों की जो हवेलियाँ हैं ये कहाँ पे हैं? तो यहाँ पे दोस्तों इंपॉर्टेंट इस चीज़ को ध्यान रखना, रामपुरिया की जो हवेलियाँ हैं ये क्वेश्चन को ज़्यादा ही पूछा जाता है। रामपुरिया की जो हवेलियाँ ये कहाँ पे हो जाएगी? तो बीकानेर के अंतर्गत है, ठीक है। तो बछावता और रामपुरिया और गुलेछा और सेठियों की जो हवेलियाँ ये कहाँ पे हो जाएगी? बीकानेर के अंतर्गत अपना राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में दान चोपड़ा की हवेली कहाँ स्थित है? तो दान चोपड़ा की हवेली ये कहाँ पे होने वाली है? तो दोस्तों इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? सुजानगढ़ चूरू के अंतर्गत दोस्तों दान चोपड़ा की हवेली होने वाली है, ठीक है। तो सुजानगढ़ चूरू के अंतर्गत अपना राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, जो कि दोस्तों मतलब कि अपने भित्ति चित्रों के कारण प्रसिद्ध है, ठीक है। भित्ति चित्रों के कारण दोस्तों ये मतलब कि हवेली प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन देखिए, बूंदी में चौरासी खंभों की छतरी का निर्माण किसने करवाया? तो बूंदी के अंदर जो चौरासी खंभों की छतरी है दोस्तों इसका निर्माण करवाने वाले शासक का क्या नाम है? तो दोस्तों इसका निर्माण करने वाले शासक का क्या नाम हो जाएगा? तो यहाँ पे राव अनिरुद्ध के काल में दोस्तों इसके भाई ने करवाया था, ठीक है। इस राय राव जो अनिरुद्ध है दोस्तों इसके, इसके काल में इसके भाई ने देवा ने करवाया था, लेकिन देवा का यहाँ पे ऑप्शन में नहीं है, तो यहाँ पे इसका काल ही आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे राव अनिरुद्ध के काल में दोस्तों इसका निर्माण हुआ दोस्तों, ठीक है। तो चौरासी खंभे जो कि बूंदी के अंतर्गत देवपुरा गांव के अंतर्गत है, जो कि राव राजा अनिरुद्ध के समय मतलब कि इसके भाई ने राव देवा ने करवाया था दोस्तों सोलह सौ तिरासी से लेकर सोलह सौ पचानवे के बीच में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, चौरासी खंभों के बारे में, चौरासी खंभों की जो छतरी है इसके बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन असत्य है, ठीक है। असत्य कथन इसमें पहचान करना है। तो ये दोस्तों मतलब कि ये छतरी है इसका निर्माण राव विष्णु सिंह के काल में हुआ, तो ये ऑप्शन अपना गलत हो जाएगा, ठीक है। तो राव विष्णु सिंह की जगह पे किसके काल में हुआ? राव अनिरुद्ध के काल में हुआ दोस्तों, और किसने करवाया? तो राव देवा ने करवाया, ठीक है। तो इसकी जगह पे दूसरा ऑप्शन अपना सही है, पहला ऑप्शन अपना गलत होने वाला। तो असत्य पूछा तो पहला ही ऑप्शन अपना असत्य हो जाएगा। बाकी दो ऑप्शन कौन कौन से? तो ये छतरी दोस्तों बूंदी के पास में, मतलब ये छतरी बूंदी के पास देवपुरा गांव में, ठीक है। और इसका निर्माण कब से? सोलह सौ तिरासी से सोलह सौ पचानवे के मध्य करवाया गया। तो ये दो तीन ऑप्शन अपने सही हो जाएगा, पहला ऑप्शन गलत है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, दुर्गादास की छतरी किस राज्य में स्थित है? तो दुर्गादास की छतरी दोस्तों कौन से राज्य में स्थित है? तो ये अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? मध्य प्रदेश के अंतर्गत, ठीक है। जो कि सिपरा नदी के किनारे दोस्तों मध्य प्रदेश में दुर्गादास की राठौड़ की छतरी है, ठीक है, जिसको अपन राठौड़ों की छतरी के नाम से जानते हैं दोस्तों। ये कहाँ पे हो जाएगी? मध्य प्रदेश के अंदर सिपरा नदी के किनारे है, ठीक है। जो कि यहाँ पे दुर्गादास राठौड़ जो कि 80 वर्ष की आयु में यहाँ पे मतलब कि इनकी मृत्यु हो गई थी। अगला क्वेश्चन देखिए, मुंशी रानी की छतरी कहाँ स्थित है? तो दोस्तों ये मुंशी रानी की जो छतरी है ये कहाँ पे हो जाएगी? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या होने वाला दोस्तों? मुंशी रानी की छतरी अलवर के अंतर्गत है, ठीक है। अलवर के अंतर्गत मुंशी महारानी की छतरी है जो कि 80 खंभों की छतरी है, ठीक है। 80 खंभों की छतरी ये कहाँ पे दोस्तों? अलवर के अंतर्गत है, ठीक है। तो इसका निर्माण किसने करवाया? तो इसका निर्माण किसने करवाया? महाराजा विनय सिंह ने, ठीक है। महाराजा विनय सिंह ने दोस्तों अठारह सौ पंद्रह के अंतर्गत इसका निर्माण करवाया। और दोस्तों मतलब कि इसकी जो पहली जो मंजिल है दोस्तों, ये मतलब कि दो मंजिला है, ठीक है। तो मुंशी रानी की जो छतरी है दोस्तों दो मंजिला है, जिसमें पहली मंजिल है वो सफ़ेद संगमरमर से बनाई गई है, ठीक है। और दूसरी मंजिल की बात करें तो ये दोस्तों मतलब कि संगमरमर से बनाई गई है, जो कि अपने भित्ति चित्रों के लिए प्रसिद्ध है। तो यहाँ पे दोस्तों जो भित्ति चित्रों के लिए प्रसिद्ध दूसरी मंजिल, तो यहाँ पे भी जो भित्ति चित्र है वो दोस्तों किस चीज़ के बनाए गए, वो रामायण और महाभारत के भित्ति चित्र बनाए गए, ठीक है। रामायण और महाभारत के चित्र अपने मुंशी रानी छतरी बनाए गए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से मतलब कि किस छतरी को शेखावटी की सबसे बड़ी छतरी माना जाता है? तो यहाँ पे दोस्तों सबसे बड़ी छतरी किसको जाना जाता है? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों 33 के अंतर्गत। तो ये दोस्तों जो पोदार की हवेली है, राम गोपाल जो पोदार की हवेली है, ये मतलब कि शेखावटी की सबसे बड़ी हवेली माना जाता है, ठीक है, छतरी माना जाता है, ठीक है। शेखावटी की सबसे बड़ी छतरी कौन सी है? तो ये राम गोपाल पोदार की सबसे बड़ी छतरी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, कुंभ श्याम मंदिर चित्तौड़गढ़ मीरा मंदिर, जिसको अपन मतलब कि कुंभ श्याम मंदिर है जिसको जो कि चित्तौड़गढ़ के अंतर्गत है और अपन इसको मीरा मंदिर के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। यहाँ पे मतलब कि एक छोटी सी छतरी बनाई गई है, तो ये छतरी दोस्तों किसकी मतलब कि याद में बनाई गई है? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा, राय दास के द्वारा, जो कि स्वामी रविदास के नाम से जाना जाता है और इसको दोस्तों रेदास के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, रेदास, रेदास के नाम से भी इसको जानते हैं, जो कि मतलब कि मीरा का गुरु माना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे मतलब कि एक छोटी सी छतरी बनाई गई जो कि कुंभ श्याम मंदिर या चित्तौड़गढ़ का जो मीरा मंदिर है इसके जस्ट सामने बनाई गई, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, जो कि छः खंभों की छतरी है लगभग रेदास वाली। अगला क्वेश्चन है, मेवाड़ नरेश राणा अमर सिंह व राणा करण सिंह की छतरियाँ का स्मारक अवस्थित है। तो दोस्तों ये जो मेवाड़ राणा है दोस्तों अमर सिंह राठौड़ और करण सिंह की जो छतरियाँ हैं दोस्तों ये कहाँ पे हो जाएगी? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या होने वाला, आहड़ के अंतर्गत, ठीक है। ये कहाँ पे दोस्तों, आहड़ के अंतर्गत, जहाँ पे दोस्तों राणा सांगा जो द्वितीय है दोस्तों, राणा सांगा द्वितीय की जो सबसे बड़ी छतरी ये कहाँ पे है? तो ये दोस्तों आहड़ के अंतर्गत सबसे बड़ी छतरी है, ठीक है। बाकी यहाँ पे अमर सिंह से लेकर जो मतलब कि जो अंतिम शासक था वहाँ तक की छतरियाँ दोस्तों सारी की सारी कहाँ पे हो जाएगी, आहड़ के अंतर्गत, ठीक है। महाराणा प्रताप की छतरी कहाँ पे है? तो महाराणा प्रताप की छतरी दोस्तों कहाँ पे हो जाएगी, चावंड के अंतर्गत, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, राव मालदेव की छतरी निम्नलिखित में से राजस्थान के किस शहर में स्थित है? तो राव मालदेव दोस्तों कौन से शहर से संबंधित था? तो ये अपने जोधपुर से संबंधित था, तो इसकी छतरी कहाँ पे हो जाएगी? तो जोधपुर के अंतर्गत इसकी छतरी होने वाली है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, जोधपुर में राजाओं की छतरी में स्थित मतलब कि है, तो यहाँ पे दोस्तों जो जोधपुर के राजाएं हैं, दो राजा थे दोस्तों, इनकी जो छतरियाँ हैं दोस्तों कहाँ पे? तो मंडोर के अंतर्गत, ठीक है, मंडोर के अंतर्गत जोधपुर के राजाओं की छतरियाँ स्थित है। अगला क्वेश्चन देखिए, उदयपुर में आहड़ की छतरियाँ किस वंश के राजवंश राज्य राज परिवार से संबंधित है? तो यहाँ पे दोस्तों मतलब कि जो ये किससे संबंधित हो जाएगी? सिसोदिया वंश से, ठीक है। उदयपुर के अंतर्गत केवल सिसोदिया वंश ही था, तो यहाँ पे केवल मतलब कि इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आहड़ के अंतर्गत, ठीक है। जो कि आहड़ मतलब कि एक अपना अमर सिंह, राणा अमर सिंह से लेकर मतलब कि जो अंतिम शासक था उसकी जो सारी की सारी छतरियाँ कहाँ पे, ये अपने आहड़ के अंतर्गत, ठीक है। जिसमें सबसे बड़ी जो छतरी है वो किसकी है? वो राणा सांगा द्वितीय की है, ठीक है। राणा सांगा द्वितीय की छतरी सबसे बड़ी छतरी मानी जाती है। अगला क्वेश्चन है, कसार बाग स्थित है। तो कसार बाग की बात करें तो ये दोस्तों कोटा और बूंदी के अंतर्गत स्थित होने वाला है, ठीक है। कोटा और बूंदी के जो शासक थे इनकी जो छतरियाँ बनाई गई वो कहाँ पे बनाई गई? कसार बाग में बनाई गई, जो कि कोटा के अंतर्गत भी आता है और बूंदी के अंतर्गत भी आता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। तो यहाँ पे दोस्तों कुछ ऑप्शन दे रखे हैं, इनको सुमेलित करना है, ठीक है। सुमेलित वाले क्वेश्चन आ गए, तो ज़्यादातर क्वेश्चन सुमेलित वाले ही आते हैं दोस्तों। आजकल के जो एग्जाम है इनके अंदर ज़्यादातर क्वेश्चन आते हैं सुमेलित वाले। तो यहाँ पे सुमेलित करते हैं तो पहला ऑप्शन है जयपुर। जयपुर की बात करें तो जयपुर के अंतर्गत गेटोर की छतरियाँ हैं। और जोधपुर की बात करें, जोधपुर में कौन सा हो जाएगा? ये अपने मंडोर और जसवंत जो विलास है दोस्तों, जसवंत थड़ा को अपन राजस्थान का या फिर दोस्तों मारवाड़ का किस नाम से जानते हैं? ताजमहल के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो जोधपुर के अंतर्गत कहाँ पे हो जाएगा? अपने राजस्थान का ताजमहल या रेगिस्तान का जो ताजमहल है, मारवाड़ का ताजमहल, ये कहाँ पे हो जाएगा? ये अपने जसवंत थड़ा, ठीक है। कोटा की बात करें तो कोटा के अंतर्गत कौन सा हो जाएगा? छत्र विलास, ठीक है। और जैसलमेर में दोस्तों बड़ा बाग हो जाएगा, जो कि जैसलमेर के जो शासक थे उनकी जो छतरियाँ बनाएगी वो कहाँ पे बनाएगी? बड़ा बाग में, ठीक है। तो यहाँ पे पहले के अंतर्गत कौन सा ऑप्शन है? डी ऑप्शन, ठीक है, यानी कि चौथा डी चार लिख लीजिए आप यहाँ पे। और बी के अंतर्गत कौन सा हो जाएगा? जोधपुर वाला, तो यहाँ पे तीन हो जाएगा, ठीक है। कोटा की बात करें तो दो हो जाएगा, और मतलब कि जैसलमेर की बात करें तो एक हो जाएगा, यानी कि चार तीन दो एक, चार तीन दो एक कौन से ऑप्शन में दिख रहा है दोस्तों? चार तीन दो एक, यहाँ पे डी सी ऑप्शन अपना सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, ये थी दोस्तों छोटी सी वीडियो। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching, see you again दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। अगला टॉपिक अपने होने वाला दोस्तों, अगला टॉपिक है अपना मंदिरों से संबंधित, ठीक है, मंदिरों से संबंधित अगला टॉपिक होने वाला। Thanks for watching, see you again.